नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है, मोती तीसरी कक्षा में पढ़ता है, वो स्कूल जाते समय अपने साथ दो रोटी लेकर जाता था, रास्ते में मंदर के बाहर एक छोटी सी गाय रहती थी, वो दोनों रोटी उस गाय को खिलाया करता था, मोती कभी भी गाय को रोटी खिलाना नहीं भूलता, कभी कभी स्कूल के लिए देर होती तब भी वह बिना रोटी खिलाया नहीं जाता, स्कूल में लेट होने के कारण मेडम डांग भी लगाती थी, वो गाय इतनी प्यारी थी, मोती को देखकर बहुत खुश हो जाती, मोती भी उसको अपने हाथों से रोटी खिलाता दोनों बहुत अच्छी दोस्त बन गए थे एक दिन की बात है मोती बजार से सामान लेकर लोट रहा था मंदल के बाहर कुछ लड़कों ने उसे पकर लिया मोती से सामान चीनने लगे गाये ने मोती को संकत में देख उसको बचाने के लिए दोड़ी गाये को अपने ओर आता देख सभी लड़के 9-11 हो गए मोती ने गाये को गले लगा लिया बचाने के लिए धन्यवाद कहा मैतिक शिक्षा गहरी मित्रता सदैव सुप्दाए होती है मिस्वार्ट भाव से व्यक्ति को मित्रता करनी चाहिए